आज हम लोग बनाने वाले हैं आटा मिनी पिज़्ज़ा। इसे मैंने 100% आटे से बनाया है। इसमें मैंने बिल्कुल भी मैदे का इस्तेमाल नहीं किया है। साथ ही मैंने इसे बनाया है विदाउट ईस्ट, क्योंकि बहुत सी जगह पर ईस्ट नहीं मिलता है। तो विदाउट ईस्ट, विदाउट मैदा आज हम इस हेल्दी पिज़्ज़ा की जो रेसिपी है उसको बनाने वाले हैं। आप इसे चाहें तो बच्चे के टिफ़िन में भी दे सकते हैं, क्योंकि ये एकदम हेल्दी है। और साथ में इसे हमने थोड़े से छोटे-छोटे साइज़ में बनाया है, जिससे कि बच्चों को अपना अलग-अलग पिज़्ज़ा मिल सके। वैसे मैंने इसका एक लार्ज साइज़ पिज़्ज़ा भी बनाया है सेम रेसिपी से, तो आप चाहें तो वो वीडियो देख सकते हैं। उस वीडियो का जो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। तो चलिए अब बिल्कुल देर नहीं करते हैं और रेसिपी को स्टार्ट करते हैं। तो इस रेसिपी को बनाने के लिए हम सबसे पहले लेंगे दो कप गेहूं का आटा। आप अपने जो घर में कटोरी है उससे भी मेज़रमेंट कर सकते हैं। अब हम इसमें डालेंगे एक चम्मच करीब baking powder. Baking powder add करने के बाद अब इसमें हम डालेंगे वन फोर्थ टेबल स्पून करीब बेकिंग सोडा। और उसके बाद हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा नमक। नमक को ऐड करने के बाद सारी चीज़ों को हम अच्छी तरह से मिक्स कर देते हैं। मिक्स करने के बाद अब इसमें हम डालेंगे आधा कप करीब दही। और दही ऐड करने के बाद इसे अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। और जितना हमने दही डाला था उतना ही हम ले लेते हैं यहाँ पर दूध, मतलब आधा कप हमने यहाँ पर ले लिया है दूध। और दूध को डालने के बाद अच्छी तरह से हम सारी चीज़ों को मिक्स कर देते हैं। और उसके बाद अब हम ले लेंगे पानी और पानी से इसका जो है डो वो बना के तैयार कर लेंगे। डो आपका वैसा ही रहना चाहिए जैसा कि आप रोटी का डो बनाते हैं, बहुत ज़्यादा गीला भी नहीं होना चाहिए और बहुत ज़्यादा कड़ा भी नहीं होना चाहिए। तो सारे आटे को पहले तो हम अच्छी तरह से इस तरह से इकट्ठा कर लेंगे और इसका अच्छा सा एक डो तैयार कर लेते हैं। ये देखिए सारा आटा अच्छी तरह से मिल गया है और डो भी बन गया है। अब इसमें थोड़ा सा ऑयल डाल लेते हैं, दो चम्मच करीब। ऑयल को डालने के बाद अब हमें आटे को थोड़ा सा नीट करना है और थोड़ा सा इस तरह से मसल देना है, जिससे कि जो आटा है हमारा अच्छी तरह से चिकना हो जाएगा। एक दो मिनट के लिए आप इस तरह से गूँथेंगे ना तो आपका जो आटा है बहुत अच्छी तरह से जो चिकना है वो हो जाएगा। जब आपका आटा अच्छी तरह से चिकना हो जाए तो उसमें थोड़ा सा ऑयल लगा दीजिए और उसको इस तरह से ढक के रख दीजिएगा थर्टी मिनट्स के लिए। जब तक थर्टी मिनट्स होते हैं आप जो वेजिटेबल्स हैं उनको काट लीजिएगा। यहाँ थर्टी मिनट्स हो चुके थे और ये देखिए आटा हमारा कितनी अच्छी तरह से सॉफ्ट हो गया है। थर्टी मिनट्स में जो हमारा आटा है वो अच्छी तरह से फूल चुका है। अब हम इसके जो पेड़े हैं वो काट लेंगे। आप यदि इसके बड़े पिज़्ज़ा बनाना चाहते हैं तो इसके जो दो बड़े साइज़ के पिज़्ज़ा हैं वो बन जाएंगे। ये देखिए इतने बड़े साइज़ के बन जाएंगे। और यदि आपको इसके मिनी पिज़्ज़ा बनाने हैं तो इसके आपको जो चार पिज़्ज़े बन जाएंगे। तो जैसे मैंने दो काटे थे ना लोई, उसके मैंने फिर से इस तरह से दो पार्ट और कर लिए, तो इसके दो और मतलब दो दो करके चार पिज़्ज़ा और बन जाएंगे। तो अब हम इसको रोल आउट करेंगे, अच्छे से रोल कर देंगे।
तो अब इसको हमें उतना ही बेलना है, बिल्कुल जैसे कि बड़े वाले पिज़्ज़े होते हैं ना, थोड़े से मोटे साइज़, एकदम पतला पतला नहीं बेलना है। और जब आपका इस तरह से पिज़्ज़ा बेल जाए तो आपको फिंगर की हेल्प से इस तरह से इस जो साइड से जो होते हैं ना, उसमें आपको इस तरह से इस तरह से टैप कर टैप करते हुए इसकी एक बॉर्डर बनानी है। और उसके बाद जो फोक लेना है, उसको फोक से इस तरह से आपको इसमें होल्स करना है, जिससे कि जब हम इसे माइक्रोवेव में कुक करने के लिए रखें तो ये फूले ना। अब इसे हमें बेकिंग ट्रे में रख देते हैं। तो हम एक और जो पिज़्ज़ा है उसे भी बेल लेते हैं। मेरे चैनल पर बहुत सारे पिज़्ज़ा की रेसिपी हैं, आप चाहें तो उनको देख सकते हैं। सारे वीडियो के जो लिंक है मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रही हूँ, आप वहाँ से देख सकते हैं। मैंने बहुत सारे पिज़्ज़ा की रेसिपी बनाई है, रेडीमेड बेस से भी बनाई है, मैदे वाले पिज़्ज़ा जो बेस होता है उससे भी बनाई हैं। तो आपको जो भी रेसिपी चाहिए वो सारे मेरे चैनल पर आपको मिल जाएगी, तो आप लोग एक बार डिस्क्रिप्शन बॉक्स ज़रूर चेक करिएगा। तो ये देखिए हमारा जो दूसरा पिज़्ज़ा है वो भी रेडी हो चुका है। अब इसे हम रखेंगे कुक करने के लिए माइक्रोवेव में। तो अब यहाँ पर देखिए मैंने माइक्रोवेव में अंदर रखा हुआ है हाई रैक, और अब हम ये पिज़्ज़ा जो हमने बनाए हैं ना बेस, इनको हम रख देते हैं माइक्रोवेव में और इन्हें आज हम कुक करेंगे ग्रिल मोड पे। तो हम माइक्रोवेव का जो ग्रिल मोड है उसको सेट कर देते हैं और अब हम टाइम लगाएंगे। तो मैं यहाँ पर टाइम लगा रही हूँ सेवन मिनट्स का। सेवन मिनट्स में जो हमारे पिज़्ज़ा बेस हैं एक तरफ से अच्छी तरह से कुक हो जाएंगे। आपके जो माइक्रोवेव का जो टाइमिंग है आप ध्यान से सेट करिएगा, क्योंकि क्योंकि जो सारे माइक्रोवेव के जो टाइमिंग और जो हीटिंग पावर होती है ना थोड़ी सी डिफरेंट होती है। तो आप उनका जो पिज़्ज़ा बेस है हो सकता है छः मिनट में भी तैयार हो जाए, तो बीच में आप एक बार इसे ज़रूर चेक करिएगा। मेरे माइक्रोवेव में जो सेवन मिनट्स में जो हमारे पिज़्ज़ा बेस हैं एक साइड से अच्छी तरह से कुक हो जाते हैं। और मैं जो पिज़्ज़ा बेस है ना उनको पलट दूंगी। और इस साइड हमें जो टॉपिंग्स वगैरह हैं वो लगानी है। तो सबसे पहले तो मैं यहाँ पर लगाऊंगी जो पिज़्ज़ा सॉस होती है वो। यदि आपके पास पिज़्ज़ा सॉस नहीं है तो आप सिर्फ टमाटो केचप भी लगा सकते हैं, और यदि आपको पिज़्ज़ा सॉस लगानी है तो मार्केट में बहुत आसान तरीके से पिज़्ज़ा सॉस मिल जाती है, आप उसे बाय कर सकते हैं। तो अच्छी तरह से पूरे कोने कोने तक हम अच्छे से जो पिज़्ज़ा सॉस है उसको लगा देते हैं। और अब हम इसमें डाल रहे हैं चीज़ स्लाइस। आपके पास यदि चीज़ स्लाइस ना हो तो आप जो मोज़रेला चीज़ पिज़्ज़ा में डालते हैं उसे भी आप इसे नीचे लगा सकते हैं। अब मैं चीज़ स्लाइस को अच्छी तरह से जो पूरा पिज़्ज़ा बेस में कवर कर दूंगी, क्योंकि पिज़्ज़ा में जितना चीज़ होता है ना ये उतना ज़्यादा टेस्टी लगता है। वैसे चीज़ की क्वांटिटी आप अपने हिसाब से रख सकते हैं, यदि आपको कम चीज़ खाना है तो आप थोड़ा सा कम चीज़ भी इसमें लगा सकते हैं। तो यहाँ देखिए मैंने पूरे अच्छी तरह से पिज़्ज़ा को चीज़ से कवर कर दिया है। चीज़ को लगाने के बाद अब इसमें हम कुछ वेजिटेबल्स ऐड करेंगे। तो मैं सबसे पहले यहाँ पर लगा रही हूँ अनियंस। अनियंस को मैंने इसे लंबे लंबे काटा हुआ है, आप अपने हिसाब से कोई भी वेजिटेबल्स ले सकते हैं। अब मैं यहाँ पर लगा रही हूँ शिमला मिर्च। शिमला मिर्च को भी मैंने थोड़े इस तरह से लंबे लंबे और पतले पतले स्लाइस में काटा हुआ है। और अब हम मैं यहाँ पर लगा रही हूँ टमाटर। टमाटर आप चाहें तो स्किप भी कर सकते हैं, क्योंकि बहुत कई बार बहुत से बच्चों को टमाटर पसंद नहीं आता है। और मैं इसमें डाल रही हूँ ऊपर से थोड़े से स्वीट कॉर्न। ये फ्रोज़न स्वीट कॉर्न है जिसे मैंने थोड़े से गर्म पानी में डिप करके रखा था, तो ये इस तरह से हो जाते हैं।
और अब स्वीट कॉर्न डालने के बाद ऊपर से मैं डाल रही हूँ पिज़्ज़ा हर्ब्स। मार्केट में बहुत सारे पिज़्ज़ा हर्ब्स मिलते हैं, आप कोई सा भी इसमें इस्तेमाल कर सकते हैं। अब मैं थोड़ी सी जो चिली फ्लेक्स हैं वो ऐड कर रही हूँ। और चिली फ्लेक्स ऐड करने के बाद अब इसमें ऊपर से डाल रही हूँ एक चम्मच करीब ऑलिव ऑयल। आपके पास यदि ऑलिव ऑयल ना हो तो आपके पास कोई भी वेजिटेबल्स ऑयल है आप उसे इस्तेमाल कर सकते हैं, सिर्फ आपको सरसों का तेल इस्तेमाल नहीं करना है। अब मैं ऊपर से डालूंगी गो का चीज़, और ये किसा हुआ ही आता है, हमें किसने की कोई ज़रूरत नहीं पड़ती है इसे। आ, आप लेकिन आपके पास जो भी आपके वहाँ आसपास जो भी चीज़ मिले आप उसका इस्तेमाल कर सकते हैं। अच्छा सर, मैंने बहुत सारा चीज़ उसमें डाल दिया है। अब हम इसे फिर से कुक करने के लिए रखेंगे माइक्रोवेव में। ऑलरेडी हम जो हाई रैक है वो रखा हुआ था, तो हाई रैक के ऊपर ही हम पिज़्ज़ा को रख देते हैं। अब हमें यहाँ पर फिर से माइक्रोवेव का जो ग्रिल मोड है उसको सेट कर देना है। माइक्रोवेव का जो ग्रिल मोड सेट करने के बाद हम फिर से सेवन मिनट का टाइम सेट कर देंगे और सेवन मिनट तक हम इसे कुक होने देंगे। मेरे माइक्रोवेव में सेवन मिनट्स में है अच्छी तरह से चीज़ मेल्ट हो जाता है, ऊपर से अच्छा सा एक कलर भी आ जाता है। लेकिन हो सकता है आपके माइक्रोवेव में ये वाला काम पाँच से छः मिनट में ही हो जाए, तो आप बीच में इसे एक बार चेक करिएगा पाँच से छः मिनट में। यदि आपका चीज़ अच्छी तरह से, जो पिज़्ज़ा का चीज़ अच्छी तरह से मेल्ट हो चुका हो, ऊपर अच्छा सा एक क्रंच आ चुका हो, तो आप इसे पहले भी निकाल सकते हैं। तो मेरे माइक्रोवेव में तो इन सारी चीज़ों में सेवन मिनट्स का टाइम लगता है। सेवन मिनट्स के बाद मैंने इसे चेक किया तो जो चीज़ है ना अच्छी तरह से मेल्ट हो चुकी थी और ऊपर से एक अच्छा सा कलर भी आ गया था, आप ये देख सकते हैं। और नीचे आप देखिए कितना अच्छे सारे से बहुत सारे बबल्स भी आ, तेल के बन रहे हैं, मतलब बहुत अच्छी तरह से जो हमारा पिज़्ज़ा है वो कुक हो चुका है। तो चलिए अब हम इसे जल्दी से कट करके भी दिखाते हैं कि जो हमारा पिज़्ज़ा है वो कैसा बना है। आप इसका कलर देखिए कितना प्यारा कलर आया है। इसी तरह से जो आपका पिज़्ज़ा है उसमें अच्छी तरह से कलर आ जाना चाहिए। यदि ये काम आपके माइक्रोवेव में सेवन मिनट्स में ना हो तो आप थोड़ा सा टाइम बढ़ा भी सकते हैं और सेवन मिनट्स के पहले हो जाए तो आप उसे पहले भी निकाल सकते हैं। तो देखिए हमारे पिज़्ज़ा तो एकदम रेडी है, एकदम बिल्कुल हेल्दी वर्जन में है। आप इसे चाहें तो हफ्ते में दो से तीन बार भी खा सकते हैं। अब हम इसे कर लेते हैं कट। तो देखिए कट करने में भी कितनी अच्छी तरह से ये कट हो रहा है। तो इस तरह से आप घर पे इस आटे से पिज़्ज़ा बनाइएगा, एकदम हेल्दी वर्जन में, बच्चों के टिफ़िन में भी दे दीजिएगा क्योंकि एकदम बिल्कुल ये हेल्दी रेसिपी है। I hope आप सब लोग को एक छोटा सा वीडियो अच्छा लगा हो। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल पे न्यू हो तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मिलती हूँ आप लोगों से नेक्स्ट।